ताजा समाचार तमारी भाशामा मेडवा माटे डाउनलोड करो गुजरते मिड़ेनी एप कि एजन्सों का दूरूपयों हुए वो क्यूं चलाये गया है कि इनके जहन में डर था कि हमारे करप्शन के सारे कच्चे चिठे खुड़ जाएंगे क्या कहेंगे जिस तरीके से जाकन के आलाद हैं और जिस तरीके से वहां पर अर्गोर पर निकल रहे हैं को नगे इसके सवाल उठ रहे हैं देखिए ये मुझे तो बड़ा आश्चर्य है आजादी के बाद किसी भी दल के संसत के घर से इतनी बड़ी मात्रा में कैस नहीं पकड़ी गई होगी सेकडो करोडो रूप्य का कैस संसत के घर से मिलता है और पूरा इंडी एलाइंस मौन है इस करप्षन पर मैं तो पूछना चाहूंगा इनके साथियों को कॉंग्रेस का मौन तो हमें समझ में आता है क्योंकि इनकी फित्रत ही ब्रश्टाचार की है परन्तु चाहे त्रिनमुल कॉंग्रेस हो चाहे जेडी यू हो चाहे आरजेडी हो इस सारे दल डियेम के सहीद चुप बैठे है सफा भी चुप बैठी है कोई रियेक्शन नहीं अब मुझे समझ में आ रहा है कि मोदी जी के खिलाप ये जो एक प्रचार अभ्यान चला कि एजन्सों का दूरूप योग हुए वो क्यूं चलाएगा कि इनके जहन में एक डर था कि हमारे करप्शन के सारे कच्चे चिठे खुल जाएंगे और मैं मानता हूँ कि ये उचिती ही हुआ है जिस प्रकार से इतनी विपूल मातरा में ब्रश्टाचा जारखन जैसे गरीब राज्यमे हो रहा है वो आँख खुलने वाला है और ये जो रादनितिक प्रपोगंडा करते हैं एजन्सों के दूरूप योग का उनको ये अपन आप ही उनके ही कृत्य से जवाब मिल गया है इतना भारी करप्शन करने के बाद भी अगर कोई एजन्सी काम न करें तो एजन्सी की क्षमता पर सवाल होते हैं और मैं मानता हूँ कि ये राहूल गांधी से लेकर इंडी एलाइंस के सभी लोगों ने इसका जवाब देना च तक इस देश के जन जन तक ले जाएगी और जागरूति लाने का प्रयास करेगी हमारी लड़ाई 2014 से भ्रष्टाचार के खिलाप है धेल सारे कदम नरेंद्र मोधी सरकार ने उठाये हैं प्रधानमंत्री जीने उठाये हैं और इस दिशा में हम जन जागरूति लाकर इसको जरूर लोगों तक पहुँचाएंगे